नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से हमेशा भरी रहे। तो दोस्तों, प्राचीन भारतीय हस्त सामुद्रिक शास्त्र में एक बड़ी प्रसिद्ध कहावत थी कि जिस व्यक्ति के हाथ पे दस चक्र होते हैं वो राजा होता है। चक्र के साथ साथ हाथों पे शंख, सीपी, अनेक प्रकार के निशानों की चर्चा मिलती है। हम आगे आने वाले वीडियो में विभिन्न प्रकार के शंख और सीपी होने पे उनका क्या महत्व होता है, लूप्स हैं तो उनका क्या महत्व होता है, उस पे भी बात करेंगे। लेकिन आज का जो वीडियो है वो स्पेसिफिकली चक्र पे है। अब देखिए फिंगर प्रिंट्स का क्या महत्व होता है। अंगूठे और उंगलियों के जो पहला पोर होता है ये हाथ का सबसे संवेदनशील हिस्सा होता है। देखिए इसी, इसके ही पीछे नखून होते हैं और ये भी हमारी संवेदनाओं को बहुत जल्दी अट्रैक्ट करते हैं। जो फिंगरप्रिंट्स होते हैं इनकी महत्व जब साइंस आया, मॉडर्न साइंस आया और जब खासकर जब अपराध विशेषज्ञों ने इसके संबंध में जांच की तब खुद उन्हें पता चला कि ये जो फिंगरप्रिंट्स होते हैं हर व्यक्ति के अलग-अलग होते हैं और इन फिंगरप्रिंट से व्यक्ति के स्वभाव और व्यक्तित्व को बहुत हद तक जाना जा सकता है। आपको एक बात बता दूं कि पश्चिमी देशों में आज भी फेस रीडिंग, आपकी आईज, आपके फेस, आपकी हैंड, आपका लेग, इन सब चीज़ों पे आपकी बॉडी के शेप को लेकर वहाँ पे palmisty के साथ साथ इसको साइकोलॉजी में भी रखा गया है कि यदि व्यक्ति का शारीरिक बनावट या उसका चेहरा इस तरह का है या वो गोल चेहरे का है, वो लंबे चेहरे का है, तो उसका व्यक्तित्व, उसका स्वभाव कैसा हो सकता है। तो मतलब वहाँ पे इसे एक विज्ञान की तरह समझा जाता है। और हमारे देश में आ, बहुत लोग ऐसे आ जाएंगे जो अभी इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके कहेंगे कि अंधविश्वास है और गलत है। देखिए, मैं उन सभी लोगों से हाथ जोड़ के प्रार्थना करती हूँ जिन्हें ये अंधविश्वास लगता है, गलत लगता है, वीडियो अभी छोड़ दें, देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ वो लोग देखें जिन्हें palmisty में विश्वास है, जो इसको एज अ साइंस समझना चाहते हैं। देखिए, केवल एक चिन्ह, एक निशान से आप पूरे व्यक्तित्व का आकलन नहीं कर सकते हैं। हाँ, लेकिन बहुत कुछ उस तरह के व्यक्ति के स्वभाव के बारे में हम जान सकते हैं। सबसे पहले चक्र के बारे में एक विशेष बात समझिए। यदि मैं मॉडर्न साइंस की बात करूं तो जो चक्र के निशान होते हैं, जिनके हथेलियों पे, जिनके पहले पोरों पे चक्र के निशान ज़्यादा पाए जाते हैं, ऐसे लोग दृढ़ संकल्प शक्ति के होते हैं। इसके अलावा जिन लोगों की उंगलियों में ज़्यादा चक्र के निशान होते हैं वो बहुत मेहनती भी होते हैं, हठपूर्वक अपने काम को करना जानते हैं। लेकिन कमी क्या हो जाती है, जिन लोगों के चक्र के निशान ज़्यादा होते हैं उनके अंदर हठीलापन, अर्थात आप कह सकते हैं थोड़ा तनाव की स्थिति भी ज़्यादा बन जाती है। और ऐसे लोगों को सलाह दी जाती है कि ऐसे लोग मानसिक रूप से आराम अवश्य करें, बहुत ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि जो चक्र बहुत जिन लोगों के ज़्यादा होते हैं हाथों में, उन लोगों के एक अंदर कमी पाई जाती है कि तनाव बहुत लेते हैं। इसके अलावा यदि चक्रों की बात की जाए कि विभिन्न चक्र जो भी आपकी उंगलियों के पहले पोरों पे हैं और कितनी मात्रा में हैं, उसका क्या महत्व होता है, उनका क्या आपकी ज़िंदगी पे प्रभाव पड़ता है, उसको हम इस वीडियो में जानने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, सबसे पहली बात कहा जाता है कि किसी व्यक्ति के 10 के 10 उंगलियों, अर्थात आपके दाएं हाथ की भी पांच उंगलियों में और बाएं हाथ की भी पांच उंगलियों में, यदि दोनों में ही शंख के चक्र अर्थात चक्र हैं, शंख नहीं है, चक्र बने हुए हैं, गोल गोल चक्र बने हुए हैं, तो यह बताता है कि ऐसे व्यक्ति अपनी ज़िंदगी में भले नीचे से उठें लेकिन बहुत तरक्की करते हैं, बहुत जीवन में नाम सम्मान कमाते हैं। एक समय ऐसा आता है, खासकर बयालीसवें वर्ष के बाद समय ऐसा आता है कि इनके जीवन में धन, सम्मान, पैसे किसी चीज़ की कमी नहीं देखी जाती है। और ऐसे लोग धार्मिक भी होते हैं और दयालुता भी पाई जाती है। बस मैंने कमी जो बताई है वही कि मानसिक तनाव ज़्यादा लेते हैं। यदि ऐसे लोग तनाव को छोड़कर थोड़ा योगा, अध्यात्म, मेडिटेशन की ओर जाएं तो निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा इनको लाभ मिलेगा। इसके अलावा वो लोग जिनके हाथ में खासकर आठ चक्रों, अंगूठे को छोड़कर यदि आठ चक्र हों तो भी बहुत शुभ होता है। ऐसे लोग भी अपनी ज़िंदगी में बहुत तरक्की करते हैं, लेकिन ऐसे लोगों को अपनी वाणी पे विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। ज़्यादा एग्रेसिव होकर, आप कह सकते हैं ज़्यादा गुस्सा होकर बात करने की आदत को छोड़ देना चाहिए। उसके अलावा यदि किसी व्यक्ति की छोटी उंगली पे, मतलब आपकी जो सबसे छोटी उंगली होती है जिसे कनिष्ठिका उंगली कहते हैं, उसको छोड़कर यदि आपके अंगूठे को मिलाकर आठ आठ चक्र हैं चार चार उंगलियों में, तो इसे कमल योग कहा जाता है। ये बहुत भाग्यशाली होता है। ऐसे व्यक्ति को विद्या अच्छी मिलती है, बोलने की कला बहुत अच्छी होती है, बहुत अच्छी उसकी बोलने की कला होती है, बहुत अच्छे तरीके से वो अपनी बातों को एक्सप्रेस कर पाते हैं, लोग उनके बोलने से उनके ओर आकर्षित होते हैं और ऐसे लोग लंबी आयु पाते हैं। इसके अलावा जिन लोगों के पूरे हाथ में नौ चक्रों, केवल एक ऐसी कोई भी उंगली हो जिसमें चक्र ना हो, तो ये लोग शांत होते हैं। लेकिन ऐसे लोग प्रारंभ से ही बहुत अमीर नहीं होते हैं, ये नीचे से ऊपर उठते हैं, थोड़े चालाक भी होते हैं, लेकिन ज़िंदगी में इन्हें सारे तरह के सुख सुविधा अपनी मेहनत के बल पर प्राप्त कर लेते हैं। इसके अलावा जिन लोगों की दोनों हाथों की तीन तीन उंगलियों पे चक्र होते हैं, खासकर मध्यमा, अनामिका, कनिष्ठिका में होते हैं, तो ऐसे लोग जीवन में तरक्की करते हैं, विदेशों में रहते हैं, या आप कह सकते हैं घर से दूर जाकर, विदेश भी नहीं तो कम से कम जहाँ भी इनका मदरलैंड है या जिस भी जगह पे इसका जन्म हुआ है उससे दूर जाकर इनकी भाग्य की उन्नति ज़्यादा अच्छी होती है। इसके अलावा यदि इससे कम चक्र हैं तो अर्थात आपके हाथों में शंख की लूप की मात्रा ज़्यादा है, तो उस पे मैं जो भी टॉपिक है उस पे मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करूंगी। तब तक आपको आशा करती हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। ऐसी रोचक जानकारियों के लिए फिर आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।